दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले एक सबसे जरूरी चीज़ आपसे बताना चाहूंगा जैसा कि आप सभी जानते हैं रेलवे गुरूप डी के लिए परिच्छाएं शुरू हो चुकी हैं बच्चों को सबसे अधिकत जीके और जीयास्याद करने में आ रही है तो आपकी समस्या को दूर करने के लिए हमने 3000 ऐसे परसंट तयार किये हैं जो पिछली परिच्छाओं में कई बार पूछे गए हैं और आपकी आने वाली परिच्छा के लिए बेहत महातपूर है दोस्तों अगर आपको चाहिए रेलवे पुलिस यूपी ट्रिपल सी एससी बैंक या फिर किसी आने परिच्छा का स्टेडी माटेरियल तो आप एक काम तुरंत कर लिए आपको नीचे वीडियो के डिस्कप्शन में हमारे अने अकेडमी का लिंक मिल जाएगा जहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं आपको जिस परिदियो की परिच्छा का स्टेडी माटेरियल चाहिए आपको प्रवाइड किया जाएगा इसके साथ साथ आपको रेलवे यूपी ट्रिपल सी एससी की लाइफ कलास भी प्रोइट कराई जाएंगी दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का ग्रूप डी के तैरी करने वाले बच्चों के लिए बड़ी ख़बर आ रही है लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पर नहा है उनसे निवेदेने प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हमें आपको लगतार रेलवे भरती परिशा सम्मंदिस सबसे तेज अपडेट देते हैं कोई भी न्यूज कोई मिनोड़ी के सन आता है आप तक सबसे पहले पहुचाते हैं तो आइए देख लेते हैं अगर आप भी रेलवे में नौकरी के इच्चों को है तो आपका सपना बहुत जल्द पूरा होने वाला है क्योंकि रेलवे आठवी और दसवी पास वालों के लिए एक हजास जादा चौकीदार के पड़ों पर भरती के प्रक्रिया नौममर महिने में सुरू करने जा रहा है इसलिए अगर आप नीचे दिये गए मापदंडों को पूर्ण रूप से फॉलो करते हैं तो आप भी रेलवे में नौकरी प्राप्त कर सकते हैं क्या आप सुचने हैं कि आठवी पास के लिए कोई सरकारी नौकरी हो सकती है दोस्तों या सुनका है रहान हो सकते हैं आप सकते हैं अगर आप कंपड़े लिखें तो इन निरास बिल्कुल मत होई है भारती रेलवे में गुट्स गार्ड और चौकीदार के एक हजार से लिक पद रिखते हैं और इन पदों को भरने के लिए भारती युवाओं से आमंतर मांगे गए हैं तो दोस्तों आप अपना सम सकते हैं उत्तर प्रदेश पावर कार्पोरेशन लिमिटेड यानि कि लाइनमेन यहाँ पर पदों के संक्या दस हजार है जिसके लिए दसवी पास के अभ्यारती आवेदन कर सकते हैं यहाँ पर अंतिम्सिती पंदरा दस दोजार अठारा है आए और पूरी जानकारी लेते यहाँ पर बहुत से पता आपको मिल जाएंगे नेशनल थर्मल पावर कार्पोरेशन लिमिटेड जो की दिल्ली में है माइनिंग सर्दार जूनियर ओवर मैं सर्वाइदर यहाँ पर पदों के संक्या डेड़ सो है इंजिनिरिंग डिगरी चाहिए इसके लिए अक्टूब कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं असम पुलिस की बात करते हैं तो कॉंस्टिबल के लिए पद है यहाँ पर एक सो तीस पदों की संक्या है बारहुई पास अभ्यारती आवेदन कर सकते हैं जिसकी अंतियम तारीक तीस दस दोजार अक्ठारा है आगे बड़े तो इस हरियारा स सेलेक्शन कमीशन यहाँ पर टोटल पदों की संक्या देख सकते हैं बिविन पद हैं 1646 पद है बारहुई पास के अभ्यारती आवेदन कर सकते हैं चौबिस नोजार अठारा की लास डेट थी मद्रदेश प्रफेशन एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल यहाँ पर यहाँ जो पद का नाम है अध्यापक हैं तोटल पदों की संक्या 1700 है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जिसकी अंतिम तारीक 25 नोजार अठारा थी आगे देखलते हैं स्वास एम परियार कल्यार निदेशक अंद्रप्रदेश यहाँ पर नागरिक सहायक सर्जन तोटल पदों की सं अंदर यहाँ पर टोटल पदों की संक्या 231 है मेडिकल डिगरी धारिक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं 4 10 2018 इसकी अंतिम तारीक होगी आगे बढ़ते हैं बिजया बैंक यहाँ पर आपको प्रोबेशनली सहायक प्रवंधर की पद मिलेगा 330 पदों की संक्या इसनातक और सिये वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं जिसकी अंतिम तारीक 279 2018 थी आगे बढ़ते हैं भारती अनसंधान संगठन यहाँ पर आप अपरेंटिस टेक्निशन अपरेंटिस औरेंटिस टोटल पदों की संक्या 205 है 12 इसनातक आइटिया पास लोग इसमें अप्लाई कर सकते है फिर से बिजिया बैंक की बात करें तो कार्यारे सहाय के लिए यहाँ पर पद है तोटल पदों की संक्या 944 है इसनातक वाले लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं अंतिम तारीक के बारे में पूरी जानकारी दही दी गई है आगे बढ़ते हैं रेलवे बोर्ड अजमेर टिके इसके लिए आविदन कर सकते हैं और इसकी अंतिम तारीक के वीच में अभी इसकी अंतिम तारीक की गुसरा नहीं की गई है सांसे कृतिक संसाधन और पसेच्छड के दिली यहाँ पर जूनियर एम सेनियर फेलोसिप का पद है तोटल पदों की संक्या 400 है इसनातक वाले इस 10-10-2018 के लिए अंतिम तारीक होगी आईसमान मित भारती यहाँ पर आप देख सकते हैं नर्स फर्मासिस्ट डाक्टर वा अन्न के लिए यहाँ पर पद हैं जिनकी पदों की संक्या बहुत ज्यादा है एक लाग है बारों भी पास आविदन कर सकते हैं 25-9-2018 की अंतिम तारी होगी आगे बढ़े अधिनास सिवा चैनायोग यहाँ पर जूनियर इंजिनियर के पद है 3000 पदों की संक्या डिप्लोमा वाले अपलाई कर सकते हैं 16-10-2018 के लिए अंतिम तारीक होगी भारती रेलवे और भी असिस्टर लोको पालेट वर्टन के पदों की आपको पता होग मेडिकल पास लोग अपलाई कर सकते हैं 26-10-2018 के लिए अंतिम तारीक होगी बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड यहाँ पर आप अगर बात करें पद की असिस्टेंट ऑपरेटर स्वीच बोर्ड ऑपरेटर जूनियर लाइन मैन टेकनीसियन ग्रेट फोर यहाँ पर पदो की तोटल संक्या दो हजार पचास है आठवी वास वा आईटिय वाले इसको आवेदन कर सकते हैं 8-10-2018 के लिए अंतिम तारीक होगी आगे बड़े उडिशा पब्लिक सर्विस कवीशन यहाँ पर जो पद का नाम है असिस्टेंस सेक्षन आफिसर है पदो क सेल्समेन का पद है बारोंवी पास आवेदन कर सकते हैं 28-29-2018 के लिए अंतिम तारीक होगी आगे बड़े गुजरात पंचायत सेवा सेक्षन बोर्ड अहमदाबाद पद का नाम कंपाउंडर है 117 टोटल पद है इसनातक वाले अपलाई कर सकते हैं 26-29-2018 के लिए अंतिम त बोर्ड सीनियर सेगंडरी टीचर के लिए पद है 17,000 टोटल पद है बीर्ड और इसनात वुत्तर वाले अपलाई कर सकते हैं 29-29-2018 के लिए अंतिम तारीक थी आगे देख लेते हैं 4-10-2018 के लिए अंतिम तारीक थी आगे बड़ते हैं करमचारी चैन बीमा निगम यहां पर सोशल सिक्योरिटी ओफिसर मैनेजर ग्रेट टू सुप्रिम टेंडेंट के लिए 549 पद है इसनातक वाले अपलाई कर सकते हैं 5-10-2018 के लिए अंतिम तारीक थी असम पावन डिस्टिबियूशन कमपनी यहां पर विद्धुत सहाय का पद है 2233 पदों की टोटल संक्या है इ 2923 के लिए अंतिम तारीक थी आगे बढ़े हम लोग देख लेते हैं बारस संचार निगम लिमिटेड वरकर फील्ड अधिकारी टेकनिसियन के लिए 15 सुपद हैं 8-10 पास अपलाई कर सकते हैं 17-10-2018 के लिए अंतिम तारीक थी नार्दन कोल फील्ड लिमिटेड यहां पर आ यहां पर टोटल पदों की संक्याद 200 है बारहोंगी पास अपलाई कर सकते हैं 12-9-20-2018 के लिए अंतिम तारीक थी तो दोस्तों आपके सामने यह कुछ ऐसे आ करे थे जो पाचवी पास आठवी पास दसवी पास और बारहोंगी पास के लोग भी अपलाई कर सकते हैं आपने से देखा आपके सामने ऐसी हजारों नौकरिया मैंने आपको बताई जिसके लिए आवेदन मांगे गए थे पिछले एक दो महिने में या फिर आवेदन चल रहे हैं उसके लिए योगिता केवल आठवी दसवी और बारहोंगी चाहिए यहाँ पर भारते रिल्वे की वेकंस आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को सेर कीजिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए नान्यवाद